Good morning all of you. तो आज हम डिस्कस करेंगे जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट का आपका एग्ज़ाम हुआ था 25 मार्च 2019 को ये करवाया गया था। इसमें आपके 170 क्वेश्चन जीके के पूछे गए थे। इसे हम तीन पार्टों में आपसे डिस्कस करेंगे और पिछली वीडियो में भी हमने जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट का आपसे एग्ज़ाम डिस्कस किया था, वो पोस्ट कोड था 596। तो जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो वीडियो में अंत तक बने रहें। इस चैनल के माध्यम से जितने भी हमीरपुर बोर्ड की तरफ से एग्जाम हो चुके हैं उनके OLD क्वेश्चन पेपर की रिवीजन आपको इस चैनल के माध्यम से करवाई जा रही है। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। मानव अस्तित्व के प्रारंभिक अवशेषों को भारत में कब से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है 5 लाख ईसा पूर्व। नेक्स्ट है, माइक्रोलिथ महत्व के औजार थे। प्राचीन पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, नवपाषाण युग, उत्तर पाषाण युग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर पाषाण युग में माइक्रोलिथ महत्व के औजार थे। तो डी ऑप्शन इज राइट। भारत में प्राचीनतम लोग थे, तो 3 का राइट आंसर हो जाएगा अल्पाइनस के। C option is, B option is right. निम्न में से कौन सा सबसे प्राचीन युग है? तो 4 का राइट आंसर हो जाएगा पुरापाषाण युग। ए ऑप्शन इज राइट। तो प्लीज वीडियो में अंत तक बने रहे। यहाँ से आपकी history, political science, geography and science and hp gk perfect हो रहा है आने वाले जितने भी आपके एग्जाम होंगे। प्राचीन पुरापाषाण समय किसके उपयोग से विशेषीकृत किया जाता है? तो 5 का राइट आंसर हो जाएगा काटने चीरने के लिए हाथ, कुल्हाड़ी और चीरने वाला औजार। ए ऑप्शन इज राइट। निम्न में से किस काल में तांबे और पत्थर दोनों के औजार एक साथ इस्तेमाल होते थे? तो 6 का राइट आंसर हो जाएगा ताम्र पाषाणिक काल में तांबे और पत्थर दोनों के औजार एक साथ इस्तेमाल किए जाते थे। तो सी ऑप्शन इज राइट। गंगा घाटी का प्रथम शास्त्रीविद में शहरीकरण बहुत बार निर्दिष्ट करता है। तो 7 का राइट आंसर हो जाएगा द्वितीय शहरीकरण में। नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक काल में आर्यों के भौगोलिक ज्ञान की हद सीमित थी। सिंधु घाटी, सिंधु गंगा घाटी, पंजाब दिल्ली क्षेत्र, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब दिल्ली क्षेत्र में ऋग्वैदिक काल में आर्यों के भौगोलिक ज्ञान की हद सीमित थी।
मेहरगढ़ में प्रारंभिक कृषि व्यवस्थापन उपखंड में चाक कब प्रस्तुत किया गया था? तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा चौथी सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व में मेहरगढ़ में प्रारंभिक कृषि व्यवस्थापन उपखंड चाक प्रस्तुत किया गया था। तो डी ऑप्शन is right. Sindhu घाटी की लिपि पर निम्न में से किसने काम करके अर्थ निकाला? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आई महादेवन के द्वारा सिंधु घाटी की लिपि पर काम करके अर्थ निकाला गया था। किसके द्वारा? आई महादेवन के द्वारा। सी ऑप्शन is right. किस स्थल पर लोगों की समुद्र गमन प्रवृत्तियों का पक्का सबूत है? तो इलेवन का राइट आंसर हो जाएगा Lothal. B option is right. Lothal और चंदूड़ो प्रमुख उत्पादन केंद्र थे। तो ट्वेल्व का राइट आंसर होएगा कार्लिन बीड़ का। A option is right. Harappan संस्कृति का एक कला का नमूना कांसे की नाचती हुई लड़की किसका सबूत है? तो थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। हड़प्पा के समय का एक कांसे का रथ जो बैल की जोड़ी से जुड़ा हुआ था, नगर आकृति द्वारा हंकारित कहाँ पाया गया था? तो फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा दैमाबाद में ये पाया गया था। तो डी ऑप्शन is right. ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे हमीरपुर बोर्ड की तरफ से। अभी तक अगर आपने सारी क्लासें अटेंड की होगी तो जब भी आप एग्जाम में अपेयर होंगे तो जीके का कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। हड़प्पा के समय का सबसे सुंदर ईंट की इमारत पाई गई है। तो फिफ्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ग्रेट बाथ में हड़प्पा के समय सबसे सुंदर ईंट की इमारत पाई गई थी। ऊंट की हड्डियां कहाँ पाई गई थी? लोथल, कालीबंगा, चंदूड़ो, हड़प्पा। तो सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा कालीबंगा में ऊंट की हड्डियां पाई गई थी। कुछ लोगों की हिंसक मृत्यु का सबूत कौन से स्थल से मिलता है? तो सेवनटीन का राइट आंसर हो जाएगा Lothal. B option is right. Harappa में कितने न्यायघर पाए गए थे? तो एटीन का राइट आंसर हो जाएगा छः। सी ऑप्शन is right. निम्न में से किस स्थल पर गर्त निवास के बारे में पुरातात्विक सबूत पाए गए हैं? तो नाइनटीन का राइट आंसर हो जाएगा बालाकोट में आपके स्थल पर गर्त निवास के बारे में पुरातात्विक सबूत पाए गए हैं। सामान्य रूप से तांबे की छवियों के खजाने को हड़प्पा की संस्कृति के काल से निर्दिष्ट किया जाता है, वे कहाँ पाई गई थी? तो ट्वेंटी का राइट आंसर होएगा दैमाबाद में। D option is right.
हड़प्पा के भग्नावशेष सबसे पहले किसके द्वारा सूचित किए गए थे? तो 21 का राइट आंसर होएगा चार्ल्स मैसोन के द्वारा हड़प्पा के भग्नावशेष सबसे पहले सूचित किए गए थे। सबसे पहले ऐप मेन किससे संबंधित है? तो 22 का राइट आंसर हो जाएगा मध्य अफ्रीका। C option is right. जीनजनथ्रोपस किसकी उपजाति है? तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलियोपिथेकस की। A option is right. निम्न में से किसने पुरापाषाण युग के पुरुष को खूबसूरती की अनुभूति दी थी? शिकार करना, मछली पकड़ना, कला का अभ्यास, खाना इकट्ठा करने वाला। तो 24 का राइट आंसर हो जाएगा कला का अभ्यास। सी ऑप्शन is right. तो ऐसे क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में, तो प्लीज वीडियो अंत तक बने रहें। मध्य पाषाण संस्कृति का उच्च स्तर किन लोगों ने विकसित किया था? तो 25 का राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम एशिया और पैलेस्टाइन के द्वारा मध्य पाषाण संस्कृति का उच्च स्तर विकसित किया गया था। प्रारंभिक होमिनिड्स के अवशेष एशिया में कहाँ पाए गए थे? तो 26 का राइट आंसर हो जाएगा जावा में प्रारंभिक होमिनिड्स के अवशेष एशिया में पाए गए थे। वैदिक स्रोत और मंत्रों के संग्रह को कहा जाता है। तो 27 का राइट आंसर आएगा संहिताएं। B option is right. Rigveda में उल्लेख किए गए यदु और तुर्वासा थे दो सेनापति, दो भाई, दो राजा, दो जातियां। तो 28 का राइट आंसर आएगा दो जातियां। D option is right. Rigveda के देवी जिनको तीनों क्षेत्रों अवकाशीय, वातावरणीय और स्थलज निर्दिष्ट किया गया है वे क्या हैं? तो 29 का राइट आंसर आएगा तपस्वी। B option is right. Rigveda के सृजन की तारीख 2500 से लेकर 2000 ईसा पूर्व थी, ये किसने बताया था? तो 30 का राइट आंसर आएगा विंटरनिट्स के द्वारा ये बताया गया था। 1400 ईसा पूर्व को एक शिलालेख वैदिक देव के बारे में वर्णित करता है, वे एशिया माइनोर में कहाँ पाया गया था? तो 31 का राइट आंसर आएगा बगाज क्यू में। B option is right.
नेक्स्ट है, वैदिक काल में जनजातीय गणराज्य को क्या कहा जाता था? तो थर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा बीस। वैदिक काल में बीस को जनजातीय गणराज्य कहा जाता था। निम्न में से कौन सा वैदिक साहित्य में सम्मिलित नहीं है? तो थर्टी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा त्रिपिटक। वैदिक साहित्य में ये सम्मिलित नहीं है। संगम शब्द का प्रारंभिक उल्लेख किसमें है? तो थर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा इराइनार अगापरुल उराई में। डी ऑप्शन is right. संगम काल में कौन सा बंदरगाह कृत्रिम बंदरगाह था? तो थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा पुहर। D option is right. छठी शताब्दी ईसा पूर्व में बतस का शासक कौन था? तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा Udayan. A option is right. निम्न में से कौन सा उत्खनन दिखाता है कि प्रारंभिक निवास स्थान 700 ईसा पूर्व के आसपास शुरू हुए थे? तीरहट, राजघाट, चिरांड, ब्रिजी। तो थर्टी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा राजघाट। उत्खनन दिखाता है कि प्रारंभिक निवास स्थान 700 ईसा पूर्व के आसपास शुरू हुए थे। निम्न में से कौन सा कासिया के समरूप है? कुशीनगर, कुशीपुर, काशीपुर, कोशला। तो थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा Kushinagar. A option is right. तो आप खुद चेक कर रहे हैं कि हिस्ट्री के किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हमीरपुर बोर्ड की तरफ से। सूर्यवाद अर्थात पूरा जगत एक ब्रह्म है, ये किसका शिक्षण है? वसुबंधु, धर्मकीर्ति, गौतम, डिग्रा। तो थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा धर्मकीर्ति। बी ऑप्शन is right. पूर्व साइलास किसकी शाखाएं थी? तो फोर्टी का राइट आंसर हो जाएगा पूर्व मीमांसकों की। सी ऑप्शन is right. निम्न में से कौन सी दिग्गज निकाय पर शाखा है? तो फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा सुमंगला विलासनी। निम्न में से कौन से स्थल से मानव रूप में बुद्ध की सबसे पहली प्रस्तुति के मूर्तिकला का सबूत आया था? सांची, अमरावती, मथुरा, बारहट। तो फोर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा मथुरा से मानव रूप में बुद्ध की सबसे पहली प्रस्तुति मूर्तिकला का सबूत आया था। पश्चिमी भारत में कौन से स्थान पर सबसे बड़ा बुद्ध स्थापन है जिसमें 125 गुफाएं थी? तो 43 का राइट आंसर हो जाएगा अजंता में। ए ऑप्शन is right. तो कोई भी पर्सन वीडियो को शेयर नहीं कर रहा है, प्लीज एक बार वीडियो को शेयर जरूर कर दें।
ऐसा कहा जाता है कि वर्धमान ने निर्वाण किस वृक्ष के नीचे पाया था? तो 44 का राइट आंसर हो जाएगा साल वृक्ष के नीचे। A option is right. Hiuen Tsang ने जैन धर्म को कहाँ फलते फूलते पाया था? उड़ीसा, कश्मीर, बंगाल, बिहार। तो 45 का राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा में। A option is right. Jain तीर्थकरों की आत्मकथा पाई जाती है। तो 46 का राइट आंसर हो जाएगा कल्प सूत्र में जैन तीर्थकरों की आत्मकथा पाई जाती है। शैल शिलालेख की तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है, कौन सा उसमें एक नहीं है? तो 47 का राइट आंसर हो जाएगा स्तंभ आदेश पत्र। किस स्थान पर तीन गुफा शिलालेख पहचाने गए हैं? तो 48 का राइट आंसर हो जाएगा बराबर हिल्स में। नई दिल्ली के परिसर में 1966 में आविष्कार किया गया है शिलालेख कहाँ पे स्थित है? तो 49 का राइट आंसर हो जाएगा भापुर शिलालेख। बी ऑप्शन इज राइट. किस इतिहासकार के अनुसार अशोक की धार्मिक नीति उसके पतन का कारक थी? तो 50 का राइट आंसर हो जाएगा एच पी शास्त्री। तो आज के लिए इतना ही। जो दो पार्ट बचे हैं उसे अगली वीडियो में लेकर आपके सामने आएंगे। अगर आपको लगता है कि मेरे द्वारा कोई क्वेश्चन आपको गलत करवा दिया है तो आप मुझे कमेंट में भी बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।